My dear students and friends, मैं Dr.KSDhounsi आप सभी का KSD Maths Classes में स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो लेक्चर में Constrained Motion का एग्जाम्पल नंबर 4 डिस्कस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, सिंपल है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा, इसको लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल KSD Maths Classes को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पार्ट भी ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि वहाँ पर जो हमारे ऑनलाइन कोर्सेज चलते हैं उनके बारे में हमने लिंक वगैरह अपलोड कर रखे हैं। और मैं मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हायर मैथमेटिक्स से रिलेटेड वीडियोज़ अपलोड करता हूँ। ये videos integrated courses, engineering students, graduate और पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ आप अपने सर, फ्रेंड सर्कल के अंदर मेरी इन वीडियोज़ को ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इन वीडियोज़ का पूरा पूरा बेनिफिट उठा सकें। ओके, तो आइए हम आज का एग्जाम्पल स्टार्ट करते हैं। इस एग्जाम्पल नंबर 4 की स्टेटमेंट देखिए आप। ओके, क्या लिख रहा है इस स्टेटमेंट के अंदर? एग्जाम्पल नंबर 4 की स्टेटमेंट है, a particle is projected from the lowest point of a vertical circle with a velocity just sufficient to carry it to the highest point. Find when and where the particle leave the circle. Okay, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या कह रहे हैं इस क्वेश्चन के अंदर? एक वर्टिकल सर्कल है, ठीक है, और इसका लोएस्ट पॉइंट, इसका निम्नतम बिंदु, लोएस्ट पॉइंट का मतलब क्या होगा? इसके वो डायमीटर जो कैसा होगा, वर्टिकल होगा, और उसका ये पॉइंट, लोएस्ट पॉइंट, यहाँ पर किसी वेलोसिटी से पार्टिकल को इसमें फेंका जाता है और वो सर्कल पर चले और कहाँ तक पहुँच जाए, बी तक। वो कह रहे वेलोसिटी इतनी है कि वो कहाँ तक पहुँच सकता है, हाईएस्ट पॉइंट तक पहुँच सकता है। ठीक है, तो आप बताइए ये कण इस सर्कल को कब और कहाँ छोड़ेगा? कहने का मतलब कब और कहाँ, कब का मतलब क्या होता है, टाइम। ठीक है, कहाँ का मतलब पोजीशन। तो हम लोग क्या करेंगे, पार्टिकल यहाँ से चले और वो सर्कल को कौन से पॉइंट के ऊपर छोड़ता है और कितने टाइम के बाद छोड़ता है, कब, टाइम और कहाँ मीन्स पोजीशन, कौन सी जगह पर इस सर्कल को छोड़ेगा, तो ये अपने को कैलकुलेट करना है। ओके, तो इसका सोल्यूशन देखिए।
हाँ तो सोल्यूशन देखिए आप। सोल्यूशन के अंदर सबसे पहले हम सपोज कर लेते हैं, let O be the centre of vertical circle. मान लेते हैं ओ इस वर्टिकल सर्कल ऊर्ध्वाधर वृत्त का केंद्र है। ओके, और ए इसका लोएस्ट पॉइंट और बी इसका हाईएस्ट पॉइंट है। ए निम्नतम बिंदु और बी इसका उच्चतम बिंदु है। ठीक है, जैसे मैंने बताया था कहाँ पे होंगे, वर्टिकल डायमीटर के ऊपर। ओके, ए लोएस्ट पॉइंट और बी इसका हाईएस्ट पॉइंट। ओके, उसके बाद वो क्या कह रहा है क्वेश्चन के अंदर, वो कह रहा है इस पार्टिकल को किसी वेलोसिटी से बिंदु ए से सर्कल में फेंका जाता है। तो कहने का मतलब हम सपोज कर लेते हैं यहाँ पर पार्टिकल की वेलोसिटी क्या है, यू है। ओके, इसके अंदर है पार्टिकल, और टी टाइम के बाद वो कहाँ पे आ जाता है, पॉइंट पी के ऊपर। ओके, टी टाइम के बाद जब इस पार्टिकल को सर्कल में फेंका जाता है वो कहाँ पे आ जाता है, पॉइंट पी के ऊपर। ओके, तो क्या होगा, इसकी वेलोसिटी v होगी कहाँ पर, अलोंग टेंजेंट, स्पर्श रेखा की दिशा में। इसका वेट होगा mg वर्टिकल डाउन, और इसके वेट के कारण इसकी रिएक्शन होगी सर्कल की, और रिएक्शन कहाँ पे होगी, इस टेंजेंट के साथ 90 डिग्री का एंगल। ओके, अर्थात कहने का मतलब इस रेडियस के ऊपर इसकी रिएक्शन होगी आर, और ये कहाँ से जाएगी, इसके सेंटर से जाएगी, passing through the centre of vertical circle. Okay, और इसके बाद हम सपोज कर लेते हैं ये एंगल क्या है, थीटा, और इस सर्कल की रेडियस कितनी है, ए है। Let O A equal to O P equal to A, the radius of circle, इस वृत्त की त्रिज्या है। ओके, तो इसको मैं यहाँ पर ए लिख सकता हूँ जब हमने इसकी रेडियस को ए सपोज कर लिया। ओके, तो अब सबसे पहला काम क्या होगा, Constrained Motion के अंदर हम दो इक्वेशंस लिखते हैं, कौन कौन सी, तो लिखिए आप v square equal to U square minus two A G plus two A G cos theta, equation number first. ये इक्वेशन किसके लिए लिखते हैं, वेलोसिटी के लिए, टी टाइम के बाद v और u में रिलेशन। ओके, और दूसरी इक्वेशन हम कौन सी लिखते हैं, reaction R equal to M upon A into U square minus two A G plus three A G cos theta, and this is the equation number second. Okay, तो अब उसने क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन के अंदर, वो कह रहा है कि ये कितनी वेलोसिटी है ठीक है, u कैसा है, जो इस पार्टिकल को B तक लेकर के जा सकता है। तो कहने का मतलब क्या होगा, B पर थीटा कितना होगा, पाई। ध्यान दीजिएगा आप, जब पार्टिकल यहाँ से यहाँ तक पहुंचेगा तो थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाई हो जाएगी। तो आप लोग लिखिए put theta equal to pi and v equal to zero. B तक ले जाने का मतलब क्या होगा, यहाँ पर इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ठीक है, बी तक जाना अर्थात बी पर कण का वेग कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो put theta equal to pi and v equal to zero in one, equation first के अंदर रखो आप। तो ऐसा करते ही हमारे पास क्या होगा, zero equal to u square minus two a g plus two a g cos pi and cos pi minus one. तो हम लिख सकते हैं zero equal to u square minus two a g minus two a g, because cos pi equal to कितना होता है, माइनस वन होता है। ये साइड में मेंशन कर देना आप। Okay, cos pi equal to minus one. तो कुल मिलाकर के हमारे पास यहाँ पर क्या कुछ आ जाएगा, हमारे पास आएगा u square equal to four a g. Okay, और square equal to four a g equation number third. और उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, जब कण सर्कल को छोड़ता है, ठीक है, जब पार्टिकल इस सर्कल को छोड़ता है तो हम सपोज कर लेते हैं वो कौन सी पोजीशन है, वो पॉइंट क्यू है। और यहाँ पर थीटा की वैल्यू किसके बराबर है, अल्फा के बराबर। और सर्कल को छोड़ने का मतलब क्या होगा, आर की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, जीरो के बराबर। ठीक है, क्योंकि पार्टिकल सर्कल को कब छोड़ेगा, जब आर कितना हो जाएगा, जीरो। रिएक्शन कितनी हो जाए, जीरो के बराबर हो जाए। ओके, और हम ये कहने का मतलब पोजीशन क्या है, theta equal to alpha. Angle कितना बनेगा, अल्फा के बराबर, यानी कि ये जो एंगल होगा यहाँ से लेकर यहाँ तक ये कितना होगा, अल्फा। तो इसके लिए आइए आप put r equal to zero and theta equal to alpha, ठीक है, इक्वेशन नंबर सेकंड के अंदर बाई टू। तो ऐसा करने के बाद हमारे पास क्या होगा, zero equal to m upon a into u square minus two a g plus three a g cos alpha equal to zero. Okay, और अब बहुत ही simple, since m upon a is not equal to zero, m बटा ए जीरो नहीं होगा तो जीरो कौन होगा, ब्रैक्ट। तो हमारे पास अगला स्टेप बनेगा implies u square minus two a g plus three a g cos alpha equal to zero. और अब इक्वेशन थर्ड का यूज करना, इक्वेशन थर्ड का यूज करो आप यहाँ पर, क्यों, you square के स्थान पर क्या पुट करोगे आप, फोर ए जी। तो लिखिए by third जब थर्ड का यूज करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, हमारे पास बनेगा four a g minus two a g plus three a g cos alpha equal to zero. Okay, calculation करने के बाद हमारे पास आएगा three a g cos alpha equal to minus two a g. बहुत ही सिंपल, कैसे, four a g plus two a g minus two a g plus, और इसको राइट हैंड साइड के अंदर शिफ्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस टू ए जी। और अब ए जी से a g cancel, that is cos alpha equal to, मैं यहाँ लिख देता हूँ cos alpha equal to minus two by three. तो ये कौन सी कंडीशन है, जब पार्टिकल सर्कल को छोड़ता है। ओके, इसका हम यूज़ करेंगे और इसको इक्वेशन नंबर दे दो आप फोर। ओके, और अब इसके बाद फिर लिखिए आप नेक्स्ट स्टेप के अंदर, हाँ बाई फर्स्ट एंड थर्ड, समीकरण एक और तीन से, ठीक है। चाहो तो आप यहाँ अल्फा की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो। अल्फा कितना हो जाएगा, cos inverse minus two by three. इसके बाद आप इसको इक्वेशन नंबर फोर लिख सकते हो, ठीक है। और अब आप लिखिए बाई फर्स्ट एंड थर्ड, समीकरण एक और तीन से क्या करना होगा, you square की वैल्यू पुट करना फर्स्ट के अंदर, तो हमारे पास क्या बनेगा, v square equal to four a g minus two a g plus two a g cos theta plus two a g cos theta. Next step के अंदर two a g plus two a g cos theta और next two a g common निकालेंगे हम, तो टू ए जी कॉमन निकालने के बाद हमारे पास ब्रैकेट के अंदर आएगा वन प्लस कॉस थीटा और इसको हाफ एंगल के अंदर तोड़ेंगे हम, ठीक है। तो कहने का मतलब हम इसको क्या लिख सकते हैं, one plus cos theta equal to two cos square theta by two. Okay, तो ये हमारे पास हो गया four a g cos square theta by two, that is v square. और we square के बाद हम लोग क्या करते हैं, वी लिखते हैं, that is v equal to plus minus under root four a g cos square theta by two. Okay, तो अब देखो साइन कौन सा लेंगे, पॉजिटिव या नेगेटिव। तो आप यहाँ पर देखिए, आप जैसे जैसे पार्टिकल ए से पी की ओर जा रहा है, क्या हो रहा है, टाइम और एस टी और एस दोनों बढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब वेलोसिटी हम क्या लेंगे, पॉजिटिव। जब टाइम और डिस्टेंस बढ़ती है या टाइम और लेंथ ऑफ आर्क बढ़ती है तो वेलोसिटी की वैल्यू क्या होती है, पॉजिटिव। ठीक है, तो पॉजिटिव साइन कंसिडर करना। तो अगले स्टेप के अंदर हम लोग लिख सकते हैं that is we. We को मैं लिख सकता हूँ D S upon D T equal to four का two and under root A G cos square theta by two means cos theta by two बाहर आएगा, और साइड में मेंशन कर सकते हो आप कि v equal to D S upon D T. Okay, ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अपने को टाइम कैलकुलेट करना है और टाइम हमें तभी मिलेगा जब हम वेलोसिटी को कौन सी टर्म्स के अंदर चेंज करेंगे, टाइम की टर्म के अंदर, यानी कि D S upon D T. Okay, और अब नेक्स्ट लिखो आप, since S equal to A into theta, बहुत ही सिंपल, आर्क इक्वल टू क्या होता है, एंगल इनटू रेडियस। ठीक है, एस इक्वल टू एस क्या है, ए पी, साइड में लिख सकते हो आप, since S equal to arc A P, तो बहुत ही सिंपल सा फार्मूला होता है, आर्क इक्वल टू एंगल, कौन सा, angle A O P into radius A. Okay, तो और डी एस कितना हो जाएगा, डी एस हो जाएगा A into D theta, because radius constant है, चेंज कौन हो रहा है, थीटा। जब हम इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो डिफरेंशिएशन किसका होगा, थीटा का होगा, ए का नहीं होगा, because A is constant. आपने क्या करना है, डी एस की वैल्यू पुट कर देनी है, यहाँ पर डी एस का मान रखिए आप, A into D theta upon D T equal to two under root A into G cos theta by two. Okay, और अब यहाँ पर क्या करना होगा, सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स, चरों को अलग अलग करना। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, that is A D theta upon cos theta by two equal to two under root A G into D T. ठीक है, यहाँ आप ऐसा कर सकते हो, टोटली कांस्टेंट इस साइड के अंदर इकट्ठा कर लो आप, और डी टी की टर्म सिर्फ लेफ्ट हैंड साइड के अंदर, राइट हैंड साइड के अंदर लिख दो आप। तो कहने का मतलब हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, डी टी इक्वल टू, यानी कि सिर्फ टाइम और बाकी जो भी कांस्टेंट वगैरह उनको एक साइड के अंदर इकट्ठा करना, तो ये हमारे पास आ जाएगा A D theta upon two root A G. Okay, और अपॉन में कॉस थीटा बाई टू है, अपॉन में कॉस थीटा बाई टू है, तो ऊपर जाए क्या बनेगा, sec theta by two into D theta. Okay, और अगले स्टेप के अंदर मैं इसको लिख सकता हूँ, that is D T equal to One upon two root a upon g into sec theta by two into d theta, because upon में रूट ए है, ऊपर बिना रूट है तो रूट कहाँ पे शिफ्ट होगा, ऊपर। तो हमारे पास ये टर्म बनेगी। और उसके बाद हम सपोज कर लेते हैं कि जब पार्टिकल सर्कल को छोड़ता है तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का टाइम कितना है, टी वन। इसको टी वन सपोज कर लो आप, ठीक है। क्यों, टाइम कैलकुलेट करना है अपने को, ठीक है। तो लिखिए आप ऑन इंटीग्रेशन, क्योंकि टाइम कैलकुलेट करना है तो dt का इंटीग्रेशन करोगे आप। ऑन इंटीग्रेशन तो क्या होगा, integration of d t equal to half under root a upon g integration of sec theta by two into d theta. Okay, और अब आप लिमिट्स अप्लाई कर दो। आप लिमिट देखो, आप ए पर क्या है, ए पर टाइम जीरो है, थीटा भी कितना है, जीरो। जब पार्टिकल ए पर है तो देखो आप पी ए पर होगा तो थीटा भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। टाइम भी क्या होगा, जीरो होगा, because starting point है, शुरुआत ए से हो रही है यहाँ पर, ठीक है। तो टाइम की लिमिट क्या होगी, जीरो से टी वन। क्यों, पार्टिकल सर्कल को कहाँ पे छोड़ रहा है, कहाँ पे सपोज कर रखा है हमने, क्यू पर। और क्या सपोज कर लिया, ए से क्यू का टाइम कितना है, टी वन। ओके, तो टाइम की लिमिट जीरो से टी वन। ओके, और ऐसे ही थीटा देखो आप स्टार्टिंग के अंदर थीटा कितना है, जीरो है, और यहाँ पर थीटा कितना हो जाएगा, अल्फा। तो थीटा की लिमिट हो जाएगी जीरो टू अल्फा। मैं यहाँ लिख भी देता हूँ, इंटीग्रेशन की लिमिट हम कहाँ से कहाँ तक अप्लाई करेंगे, ए टू क्यू। ए पर लोअर लिमिट और क्यू पर अपर लिमिट। क्यों, क्यू पर क्या है, r equal to zero, particle जो है वो सर्कल को छोड़ेगा। ओके, ऐसा हमने सपोज कर रखा है। तो अब लेफ्ट हैंड साइड का इंटीग्रेशन टी, लिमिट जीरो से T one, right hand side के अंदर हमारे पास आएगा one upon two root a upon g, sec का इंटीग्रेशन क्या होता है, log sec theta by two tan theta by two upon half, बटा में एक बटा दो, और लिमिट अप्लाई कर दो आप यहाँ पर। लिमिट कितनी लगाओगे, zero to alpha, lower limit zero, upper limit alpha, limit zero to alpha. और अगले स्टेप के अंदर कैलकुलेशन करना, तो ये हमारे पास बनेगा लेफ्ट हैंड साइड के अंदर टी वन माइनस जीरो, इसको मैं टी वन लिख देता हूँ, और राइट हैंड साइड के अंदर देखो आप हाफ और हाफ ये कैंसिल, तो हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास आ गया under root a upon g. हाँ भाई, upper limit that is log Sec alpha by two plus tan alpha by two, ये अपर लिमिट और minus lower limit minus log sec zero plus tan zero. क्यों? लोअर लिमिट कितनी है? जीरो है। अपर अल्फा और लोअर थीटा के स्थान पर जीरो पुट करना। ओके, और ब्रैकेट को क्लोज कर दो आप। और अगले स्टेप के अंदर ये कितना बनेगा, ये हमारे पास आएगा that is T one equal to A upon G log of sec alpha by two, okay, plus tan alpha by two minus log one. Okay, sec zero कितना होता है वन, टेन जीरो कितना हो जाएगा जीरो, तो ये वन हो गया। और हम फिर क्या जानते हैं, लॉग वन क्या होता है जीरो, तो that is T one equal to under root A upon G log sec alpha by two plus tan alpha by two. Okay, and this is the equation number five. तो अब हम लोग क्या करेंगे, alpha sec alpha by two और टेन अल्फा बाई टू की वैल्यू पुट करेंगे, फिर हमारा आंसर आएगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इक्वेशन फोर की हेल्प लेते हैं। तो लिखिए बाई फोर, बाई फोर समीकरण चार से, ठीक है। तो चार क्या है, cos alpha equal to minus two upon three. देखो अगर हमारे पास कॉस अल्फा है तो हम इसको हाफ एंगल के अंदर चेंज करेंगे, ठीक है। क्यों, यहाँ पर अपने को क्या चाहिए, हाफ एंगल में चाहिए डाटा। तो cos alpha means two cos square alpha by two minus one equal to minus two by three. समझ गए आप, इसको हाफ एंगल में क्यों चेंज किया है, क्योंकि जो अपने को ज़रूरत है टाइम कैलकुलेट करने के लिए वो हमारे पास कैलकुलेशन कैसी है, अल्फा बाई टू में है, हाफ एंगल के अंदर है। और अब यहाँ से आप लिखिए next step, two cos square alpha by two equal to one minus two upon three, that is one upon three, LCM लेने के बाद। तो यहाँ से cos square alpha by two आएगा वन बाई सिक्स, क्योंकि टू से डिवाइड करना, and cos alpha by two equal to one upon root six. Okay, और अब हमें किस चीज़ की ज़रूरत है, सेक और टेन। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया है अगर आप ट्रायंगल कंप्लीट कर लो, ठीक है, पाइथागोरस अप्लाई करो, ट्रायंगल को कंप्लीट कीजिए और उसके बाद हम जो भी ज़रूरत होगी हम उसको लिख सकते हैं, ठीक है। Angle 90, alpha by two, और कॉस का मीनिंग क्या होता है? आधार बटा कर्ण, बी अपॉन एच, यानी कि ये वन और ये रूट सिक्स, इसको हम क्या लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं that is root six minus one, root five. Okay, Pythagoras apply करने के बाद, ठीक है। तो अब यहाँ से आप सेक भी लिख सकते हो, यहाँ से आप टेन भी लिख सकते हो, तो मैं लिख देता हूँ that is sec alpha by two. Sec कोई प्रॉब्लम नहीं है, कॉस का जस्ट उल्टा लिखना है, तो रूट सिक्स अपॉन वन, और टेन में ट्रायंगल से लिख देता हूँ टेन अल्फा बाई टू, ठीक है। क्या होता है? Base upon perpendicular, perpendicular upon base, तो ये हमारे पास आ जाएगा रूट फाइव अपॉन वन, लंब बटा कर्ण, ठीक है। और अब फिर आपने क्या करना है, ये दोनों वैल्यूज कहाँ पे पुट करोगे इक्वेशन फाइव के अंदर, तो लिखिए आप बाई फाइव, समीकरण पाँच से, that is T one equal to under root A upon G log of root six plus root five. Okay, कहने का मतलब ये क्या है, आंसर है कब छोड़ेगा, कब का मतलब टाइम, ए से क्यू का टाइम कैलकुलेट करना है, इसलिए मैंने इसको आंसर लिखा है। कहाँ का मतलब क्या है, पोजीशन, तो सेकंड आंसर आप यहाँ से लिख सकते हो। Second answer is cos alpha equal to minus two by three and alpha equal to cos inverse minus two by three. ये इसका सेकंड आंसर होगा। Second answer means position, position का मतलब क्या है, यहाँ पर हम क्या बता सकते हैं, पॉइंट के ऊपर, और वो पॉइंट इस लाइन के साथ कितने डिग्री के एंगल बनाता है, अल्फा, और यहाँ से अल्फा की वैल्यू कितनी आ रही है, cos inverse minus two by three. Okay, ये इसका सेकंड आंसर। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन का आंसर कैलकुलेट करते हैं, मुश्किल नहीं है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा आप। टाइम के लिए वी को D S upon D T लिखना और उसके बाद इंटीग्रेशन करना और लिमिट्स अप्लाई करना, और स्थिति के लिए, पोजीशन के लिए हमारे पास पहले जब हमने r equal to zero put किया था ये आंसर आ गया था cos alpha equal to minus two by three, then alpha equal to cos inverse minus two by three. ये पोजीशन है, यानी कि कौन से एंगल पर पार्टिकल सर्कल से अलग होगा। Okay, thank you.